सब्सक्राइब कीजिए प्रथमेश ज्योतिष चैनल को ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो।
बात करें आज के पंचांग की तो आज 18 जनवरी मंगलवार का दिन है। माघ कृष्ण पक्ष की प्रतिपदा तिथि है। विश्व कुंभ नामक योग है। पुष्य नक्षत्र है। अभिजीत मुहूर्त है बारह बज के दस मिनट से और दोपहर बारह बज के बावन मिनट तक। राहु काल है दोपहर तीन बजकर दस मिनट से शाम चार बजकर उनतीस मिनट तक। राहु काल के समय कोई भी शुभ कार्य न करें, विघ्न आ सकता है।
सनातन धर्म में यूँ तो हर व्रत का अपना महत्व है, लेकिन एकादशी का विशेष स्थान है। एकादशी तिथि भगवान विष्णु को समर्पित होती है, इसलिए एकादशी को हर बासर या हरि का दिन भी कहा जाता है। हर महीने कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष की दो एकादशियाँ पड़ती हैं और इस व्रत को करने से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं व व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में एकादशी व्रत को करने के विशेष नियम बताए गए हैं। कहा जाता है कि इन नियमों का पालन सही से नहीं किया जाए तो व्रत का कोई फल नहीं मिलता। एकादशी के दिन बताया जाता है कि तामसिक भोजन से परहेज करना चाहिए और चावल नहीं खाना चाहिए। कहा जाता है कि इसे खाने से मन में अशुद्धता आती है। आइए जानते हैं एकादशी के दिन चावल क्यों नहीं खाने चाहिए। शास्त्रों में बताया गया है कि एकादशी का व्रत इंद्रियों पर नियंत्रण के लिए खास उद्देश्य के लिए किया जाता है, ताकि मन को निर्मल और एकाग्रचित रखा जाए। एकादशी के दिन चावल खाना निषेध बताया जाता है। बहुत से लोग इस बात को जानते हैं, लेकिन इसके पीछे के नियम क्या हैं इस बात से अनजान हैं। आज हम आपको एकादशी के दिन चावल न खाने के धार्मिक तथा वैज्ञानिक कारण बताएंगे। पौराणिक कथा के अनुसार माता शक्ति के क्रोध से बचने के लिए महर्षि मेधा ने अपने शरीर का त्याग कर दिया था। इसके बाद उनके शरीर का अंश धरती माता के अंदर समा गया। मान्यता है कि जिस दिन महर्षि का शरीर धरती में समा गया था उस दिन एकादशी थी। कहा जाता है कि महर्षि मेधा चावल और जौ के रूप में धरती में उन जन्म लिया। यही वजह है कि चावल और जौ को जीव मानते हैं, इसलिए एकादशी के दिन चावल नहीं खाया जाता। मान्यता है कि एकादशी के दिन चावल खाने मान्यता है कि एकादशी के दिन चावल खाना महर्षि मेधा के और मांस और रक्त का सेवन करने जैसा होता है। सनातन धर्म की परंपराएं और मान्यताएं किसी न किसी वैज्ञानिक दृष्टिकोण पर आधारित होती हैं। ये पूर्वजों का ही दिया दिव्य ज्ञान है।
जिससे ये परंपरा आज भी सटीक बैठती है। वैज्ञानिक तथ्यों के अनुसार चावल में जल तत्व की मात्रा अधिक होती है, वहीं जल पर चंद्रमा का प्रभाव अधिक पड़ता है और चंद्रमा मन का कारक होता है। चावल को खाने से शरीर में जल की मात्रा बढ़ जाती है, इससे मन विचलित और चंचल होने लगता है। मन को चंचल होने से व्रत के नियमों का पालन करने में बाधा आती है। यही वजह है कि एकादशी के दिन चावल से बनी हुई चीज़ों को खाना वर्जित बताया गया है। बात करें 18 जनवरी के मेष राशिफल की, तो आज के दिन पोस्ट ग्रेजुएशन की तैयारी कर रहे छात्रों के लिए आज शुभ दिन है और उन्हें कहीं से अच्छा जॉब ऑफर मिल सकता है, इसलिए किसी भी अवसर पर गहनता से विचार करके ही उत्तर दें। वृषभ राशि की बात करें तो सभी के साथ आपका संबंध आज मधुर रहेगा। किसी को ये बात खटक सकती है और आपके लिए समस्या खड़ी कर सकता है, इसलिए आवश्यकता से अधिक किसी पर विश्वास न करें। मिथुन राशि वालों के लिए आज अपने किसी दोस्त के साथ आपका मन मुटाव हो सकता है, जो रिश्तों में दूरियां बढ़ाने का काम करेगा। परिवार में आपको लेकर सकारात्मक माहौल बनेगा। कर्क राशि की आज की बात करें तो आज के दिन आपके अंदर एक ऊर्जा बनी रहेगी और आप खुद से पहले से ज़्यादा तरोताज़ा महसूस करेंगे। सभी के साथ आपका व्यवहार मृदु रहेगा। आज की सिंह राशि की बात करें तो व्यापार में लाभ होगा और किसानों की आय भी अच्छी रहेगी। घर में कोई नई खुशी आएगी जिसको लेकर सभी प्रसन्न होंगे। आज की कन्या राशि की बात करें तो निजी नौकरी कर रहे लोगों को अपनी जॉब से आराम मिलेगा और काम का बोझ थोड़ा कम होगा। आज के दिन आप अपना ज़्यादातर समय अपने परिवार के साथ व्यतीत करेंगे। आज की तुला राशि की बात करें तो किसी अपने की कोई बात आपको आज बुरी लग सकती है, लेकिन आप उससे कहेंगे नहीं और मन में ही रखेंगे। इससे रिश्तों में दूरियां बढ़ेंगी, इसलिए खुलकर बात करें। वृश्चिक राशि की बात करें तो आज आप अपने प्रेमी के साथ कहीं बाहर जाने का प्लान बना सकते हैं, लेकिन उससे कुछ अड़चनें आएंगी। मित्रों का भरपूर साथ मिल, तो मिलेगा जो आपको खुश कर देगा। आज धनु की राशि की बात करें तो अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि आज आपके शरीर में दर्द की शिकायत रह सकती है। इस कारण आलस भी होगा और कहीं जाने का मन भी नहीं करेगा। आज की मकर राशि की बात करें तो परिवार में कोई पुरानी बात को लेकर मतभेद सामने आ सकते हैं, लेकिन आप संयम से काम लेंगे तो स्थिति संभल जाएगी। किसी भी विषय पर बोलने से पहले उस पर विचार अवश्य कर लें।
कुंभ राशि की बात करें तो अपनी माँ के स्वास्थ्य का आज विशेष ध्यान रखें और उन्हें बाहर जाने देने से बचें। घर का बना पौष्टिक आहार ही खाएं और अनजान व्यक्ति से न मिलें। आज की मीन राशि की बात करें तो आज के दिन दूसरों के मामलों में दखल ना दें, अन्यथा सब बात आपके ऊपर आ सकती है और आप बेवजह उसमें फंस सकते हैं। आशा है वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तब लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।